Hello students, good afternoon to all of you. कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप सब लोग अच्छे होंगे, मजे में होंगे। तो स्टार्ट करें आज का लेक्चर। कल हमने चैप्टर वन कंप्लीट कर दिया था, चैप्टर वन हमारा कंप्लीट हो चुका है, अपने आपके डाउट भी डिस्कशन कर लिए थे। आज हम नया चैप्टर चालू करते हैं। तो चलिए एक हेडिंग डाल दीजिए कॉपी में, नया चैप्टर आज स्टार्ट करेंगे, chapter number six. Chapter number six आज हम स्टार्ट करेंगे। Merry Christmas to all of you, merry Christmas. <laughs> आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, चैप्टर नंबर सिक्स। एक्चुअली में हम मॉड्यूल के सीक्वेंस से नहीं चलेंगे, हम हमारे सीक्वेंस से चलेंगे, अपने अकॉर्डिंग uh, चलेंगे। uh, जो टॉपिक सबसे पहले अपने को पढ़ना चाहिए ताकि वो बाकी के टॉपिक में यूज हो जाए, तो उस हिसाब से अपन पढ़ेंगे। तो इसलिए आज हम चैप्टर नंबर सिक्स स्टार्ट करेंगे। तो करें स्टार्ट चैप्टर नंबर सिक्स, क्या बोलते हो? करते हैं start. Ready for ready for chapter number six? Deepak Mamnani, आपने कहा कि आईसीआई एक मॉड्यूल का वर्ड टू वर्ड पढ़ाया जाए। बेटा प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, इसमें आपको कंसेप्ट पढ़ाने और प्रैक्टिकल पे आपको ध्यान देना है। और जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ वो बहुत अच्छे कंसेप्ट हैं, उनको अच्छे से पढ़ लीजिए। वर्ड टू वर्ड की जरूरत नहीं होती, कंटेंट्स वही होने चाहिए। वर्ड टू वर्ड की कहीं जरूरत नहीं बेटा, you have to study contents, concept आपको स्टडी करने हैं अच्छे से, ठीक है ना। तो आप इस चीज पे गौर कीजिए कि आप कंटेंट को अच्छे से पढ़ें, अच्छे से समझें, कंसेप्ट को अच्छे से क्लियर करें, ठीक है बेटा। तो स्टार्ट करते हैं चैप्टर नंबर सिक्स। हेडिंग डाल दीजिए सब लोग। और चैप्टर नंबर सिक्स जो हम स्टार्ट कर रहे हैं दैट इज लीवरेज, उसका नाम है लीवरेज। चैप्टर नंबर सिक्स जो हम स्टार्ट कर रहे हैं दैट इज लीवरेज। तो सब लोग कॉपी में हेडिंग डाल दीजिए, लीवरेज आज हम पढ़ने वाले हैं। चैप्टर वन अपना कंप्लीट हो गया, मेन मेन पॉइंट्स हमने सारे डिस्कस कर लिए थे। फिर भी मैंने आपको कल कहा था एक बार आईसीआई मॉड्यूल जरूर रेफर कीजिएगा, और उसमें कोई पॉइंट हो तो अपन, आपको डाउट हो तो अपन इन फ्यूचर वो डिस्कस कर लेंगे, ठीक है ना। बाकी सारे पॉइंट ऑलमोस्ट अपन ने कवर कर लिए जो इंपॉर्टेंट है। अभी नया चैप्टर हम पढ़ रहे हैं, चैप्टर नंबर सिक्स लीवरेज। तो स्टार्ट करते हैं बच्चों। लीवरेज क्या है इसको समझने समझने के लिए इसको समझने के लिए मैं आपको एक इनकम स्टेटमेंट समझाना चाहूंगा। एक इनकम स्टेटमेंट हम बनाते हैं।
लीवरेज क्या है इसको समझने के लिए पहले हम इनकम स्टेटमेंट को समझते हैं। इनकम स्टेटमेंट जो Financial Management में पढ़ाया बनाया जाता है उसमें सबसे पहले हम लेते हैं सेल्स। सेल्स में से हम लेस करते हैं वेरिएबल कॉस्ट। सेल्स में से हम लेस करते हैं वेरिएबल कॉस्ट। तो वेरिएबल कॉस्ट लेस करने के बाद हमारे पास आता है, तो सबसे पहले सेल्स लेते हैं, सेल्स में से लेस करेंगे वेरिएबल कॉस्ट। वेरिएबल कॉस्ट क्या होती है? ऐसी कॉस्ट जो सेल्स के प्रपोर्शन में लगाई जाती है, cost which is incurred in the proportion of sales, उसको वेरिएबल कॉस्ट कहते हैं। एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं इसके? Raw material, wages, production expenses, ये सब इसके एग्जाम्पल हैं वेरिएबल कॉस्ट के। तो जैसे ही हम सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट लेस करेंगे ये हमारे पास आएगा कंट्रीब्यूशन। इसको हम बोलते हैं contribution. Contribution is nothing just sales minus variable cost, ठीक है ना। जैसे अपन ग्रॉस प्रॉफिट निकालते हैं ना, P and L account, trading and P and L बनाते हैं, ग्रॉस प्रॉफिट फिर नेट प्रॉफिट, तो यहाँ पर sales minus variable cost that is contribution, और कंट्रीब्यूशन में से हम लेस कर देते हैं क्या? Fixed operating cost. Fixed operating cost, तो ये हमारे पास आता है operating profit. This is operating profit. लेकिन यहां पर इस ऑपरेटिंग प्रॉफिट को हम बोलते हैं earning before interest and tax, short में बोलते हैं ईबीआईटी। तो ये इनकम स्टेटमेंट हमने बनाया जिसमें सबसे पहले हमने क्या ली? सेल्स। सेल्स में से लेस किया वेरिएबल कॉस्ट। वेरिएबल कॉस्ट क्या होती है मैंने बताया, लेस करने पर क्या आया? कंट्रीब्यूशन। इसमें से लेस करेंगे fixed operating cost. Fixed operating cost क्या होती है? ऐसी कॉस्ट जो सेल्स के हर लेवल पे सेम होती है, कोई चेंजेस नहीं होते हैं, वो सेम रहती है, ठीक है। एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं इसके? इसके एग्जाम्पल हो सकते हैं सैलरी, रेंट, डेप्रिसिएशन, ये सब इसके एग्जाम्पल हो सकते हैं, ठीक है। अब इसमें से हम लेस करेंगे, सब लोग कंसंट्रेट कीजिए, है ना। आपको कोई डाउट हो तो बाद में अपन, आप मैसेज करके डाउट पूछ लेना, अभी फिलहाल इस पे आप ध्यान दीजिए। ईबीआईटी में से लेस करते हैं हम क्या? इंटरेस्ट। ईबीआईटी में से हम लेस करते हैं इंटरेस्ट, तो ये आता है हमारे पास अर्निंग बिफोर टैक्स, शॉर्ट में इसको बोलते हैं ईबीटी। ये ईबीटी आया हमारे पास।
ईबीटी में से हम लेस करते हैं टैक्सेस, तो ये हमारे पास आता है अर्निंग आफ्टर टैक्स, शॉर्ट में बोलते हैं ईएटी। ये आपके पास अर्निंग आफ्टर टैक्स आ गया। इस अर्निंग आफ्टर टैक्स में से हम डिविडेंड देते हैं। अब डिविडेंड किसको देते हैं? पहले पहले प्रेफरेंस शेयर होल्डर को देते हैं। तो ईएटी में से अब हम लेस करेंगे प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड। तो प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड देने के बाद ये जो प्रॉफिट बचा हमारे पास, इस प्रॉफिट को हम बोल देते हैं earning for equity share holder, earning for equity share holder. ये, ये जो प्रॉफिट बचा प्रेफरेंस शेयर डिविडेंड देने के बाद, इसको बोल देते हैं अर्निंग, जो किसके लिए है, लास्ट में जो बचा हुआ है वो किसके लिए है, इक्विटी शेयर होल्डर के लिए, जो कि रियल ओनर होते हैं कंपनी के, उनके लिए है ये प्रॉफिट। और इससे हम, हम क्या निकाल सकते हैं, अर्निंग पर शेयर। इससे हम क्या निकाल सकते हैं, अर्निंग पर शेयर, शॉर्ट में बोलते हैं ईपीएस। क्या फॉर्मूला होता है इसका निकालने का, earning for equity share holder, ये तो टोटल अर्निंग होगी, डिवाइड कर देंगे पर शेयर निकालने के लिए, डिवाइड कर दीजिए टोटल नंबर ऑफ शेयर से, total number of equity share, equity share से इसको डिवाइड कर दीजिए, तो ये क्या आ जाएगा हमारे पास, ईपीएस आ जाएगा। This is, this is income statement. अभी ध्यान दीजिए, कॉपी आप कर लीजिएगा, मैं आपको टाइम दे दूँगा। तो ये इनकम स्टेटमेंट बना। अब होता क्या है, इस इनकम स्टेटमेंट को हम दो एक्टिविटी में, मेन एक्टिविटी में हम डिवाइड कर देते हैं। ध्यान दीजिएगा सब लोग, कॉपी कर लेना बाद में, इधर ध्यान दीजिए। सेल्स से लेकर ये ईबीआईटी तक की जो एक्टिविटी होती है, सेल से लेकर जो ईबीआईटी हमने कैलकुलेट किया, सेल से लेकर ईबीआईटी तक, ये एक्टिविटी कवर होती है ऑपरेटिंग एक्टिविटी में। ये एक्टिविटी कौन सी एक्टिविटी होती है, ऑपरेटिंग एक्टिविटी। ऑपरेटिंग एक्टिविटी जो कि मेन एक्टिविटी होती है बिजनेस की, जो जिसके लिए हम बिजनेस करते हैं, परचेज करना, सेल्स करना, प्रोडक्शन करना, खर्चे करना, ये सब इसमें कवर होता है ऑपरेटिंग एक्टिविटी में। जहाँ पर ऑपरेटिंग एक्टिविटी खत्म हो जाती है वहाँ से चालू होती है फाइनेंशियल एक्टिविटी। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकालने के बाद जो भी काम हम करते हैं ईपीएस निकालने के लिए, इसको हम बोलते हैं financial activity. This is financial activity.
ये फाइनेंशियल एक्टिविटी में कवर होता है। तो सेल से लेकर ऑपरेटिंग प्रॉफिट तक ऑपरेटिंग एक्टिविटी, उसके बाद में जो भी ट्रांजैक्शन होंगे that is financial activity. Operating activity मैंने आपको बता दिया, बिजनेस की मेन एक्टिविटी होती है जिसमें परचेज किया जाता है, गुड्स परचेज किए जाते हैं, रॉ मटेरियल परचेज किया जाता है, फिर प्रोडक्शन किया जाता है, फिर सेल्स किया जाता है, खर्चे किए जाते हैं, सब ऑपरेटिंग एक्टिविटी में आता है। अब फाइनेंशियल एक्टिविटी में क्या चीज आती है बच्चों? हम, आ, हमें बिजनेस करने के लिए किस चीज की जरूरत है? हमें बिजनेस करने के लिए पैसों की जरूरत है। वो पैसा कहाँ से आएगा? पैसा आएगा इक्विटी शेयर से, प्रेफरेंस शेयर से, डिबेंचर से, लोन से, इनसे पैसा आएगा। और ये जो पैसा आता है इसके बदले में हम क्या देते हैं? इसके बदले में हम या तो इंटरेस्ट देते हैं या इसके बदले में हम डिविडेंड देते हैं, या तो इंटरेस्ट देते हैं या डिविडेंड देते हैं। तो ये इंटरेस्ट देना, डिविडेंड देना, ये किसमें कवर होता है? फाइनेंशियल एक्टिविटी में। उसके बाद जो प्रॉफिट बचता है that is that is, uh, the financial profit earning available for equity share holder, जिसको हम ईपीएस, जिससे हम क्या निकालते हैं? ईपीएस निकालते हैं। अब ध्यान दीजिएगा, हम चैप्टर पढ़ रहे हैं लीवरेज, चैप्टर पढ़ रहे हैं लीवरेज। तो लीवरेज की अगर हम बात करें तो ऑपरेटिंग एक्टिविटी में जो लीवरेज निकल के आएगा इसको हम बोलते हैं ऑपरेटिंग लीवरेज। क्या होता है ये तो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन ऑपरेटिंग एक्टिविटी में जो लीवरेज हम कैलकुलेट करेंगे उसे ऑपरेटिंग लीवरेज बोलते हैं, और फाइनेंशियल एक्टिविटी में जो लीवरेज हम कैलकुलेट करेंगे उसे हम फाइनेंशियल लीवरेज बोलते हैं। That is called financial leverage. और अगर इन दोनों को हम कंबाइंड कर दें, इन दोनों को हम कंबाइंड कर दें तो इसे हम बोलते हैं कंबाइंड लीवरेज। इसको क्या बोल देंगे? कंबाइंड लीवरेज बोल देंगे। तो इस इनकम स्टेटमेंट से हमने ये चीज तो पता कर ली कि लीवरेज तीन प्रकार के होते हैं, financial leverage, operating leverage and combined leverage. ये तीन प्रकार के लीवरेज होते हैं जो हम पढ़ने वाले हैं। क्लियर है? अब फटाफट मैं आपको टाइम दे रहा हूं दो मिनट का, इसको कॉपी कर लीजिए फटाफट, आप सब लोग कॉपी करिए इसको। लीवरेज क्या होता है वो मैं आपको समझाऊंगा अभी। कैश फ्लो स्टेटमेंट नहीं है ये, कैश फ्लो स्टेटमेंट नहीं होता है बेटा, ये अलग चीज है। दीपक, प्रांजल, ये अलग चीज है बेटा। हिमांशी, लीवरेज क्या होता है वो तो मैं बताऊंगा, मैंने बोला ना आपको। अभी हमने केवल क्या पता किया, टाइप्स ऑफ लीवरेज। फटाफट कॉपी कर लीजिए, कॉपी करते ही डन बोल दीजिएगा। हाँ, ईपीएस फाइनेंशियल स्टेटमेंट में आता है। मोहित, ईपीएस, ईपीएस किससे निकल रहा है? तो वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट का, फाइनेंशियल एक्टिविटी का पार्ट है। हाँ अजय, वही आपने समथिंग समथिंग वही वही चीज पढ़ी हुई है, कैपिटल स्ट्रक्चर में ये सब चीजें आती है।
गौतम, ईपीएस इनकम स्टेटमेंट में दिखाना या नहीं दिखाना ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पे डिपेंड करता है। यहाँ Financial Management में इसका कोई लेना देना नहीं है कि दिखाना या नहीं दिखाना, Financial Management इसके बारे में कुछ नहीं बताता, वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बताता है। गौतम, इनकम स्टेटमेंट आपको बनाना पड़ सकता है बेटा। एग्जाम में आपने क्वेश्चन पूछा था ईपीएस को दिखाना ही नहीं दिखाना, तो मैंने बोला इस रिक्वायरमेंट के बारे में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बताता है। एफएम में तो आप दिखा दीजिए, अगर आपको दिखाना है ईपीएस की कैलकुलेशन तो दिखा सकते हैं, है ना। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बताता है इसके बारे में वैसे अकाउंटिंग के समय। हाँ, हमें इनकम स्टेटमेंट बनाना पड़ सकता है अगर कैलकुलेशन करनी हो तो, बिल्कुल बनाना पड़ सकता है। मोहित गोयल, जो ईपीएस हम कैलकुलेट करते हैं बेटा, उसी में से हम कुछ, कुछ अमाउंट तो डिविडेंड दे देते हैं, कुछ अमाउंट रिटेन कर लेते हैं, उसी में से करते हैं सब। ओके, आई थिंक आप सब लोगों ने कॉपी कर लिया इसको। अब आगे चलते हैं। तो एक चीज तो मैंने आपको बता दी यहां पर, टाइप्स ऑफ लीवरेजेस। लीवरेजेस तीन प्रकार के होते हैं, ऑपरेटिंग, फाइनेंशियल एंड कंबाइंड। ये तीन प्रकार के लीवरेज होते हैं, वो मैंने आपको इनकम स्टेटमेंट से बता ही दिया, ठीक है। अब लीवरेज होता क्या है वो मैं आपको समझा देता हूं। लीवरेज को समझने के लिए मैं आपको पहले से सॉफ्ट लैंग्वेज में समझाता हूं लीवरेज क्या होता है। लीवरेज को हम मैग्नेटिफाइंग इंपैक्ट बोल सकते हैं। ये कोई इसका मीनिंग नहीं है, मैं आपको बता रहा हूं कि मैग्नेटिफाइंग इंपैक्ट की तरह होता है, ये चुंबकीय प्रभाव की तरह होता है। चुंबकीय प्रभाव, ये चुंबकीय प्रभाव क्या होता है, अब इसको समझने के लिए एक प्रैक्टिकल मैं आपको कराता हूं। बचपन में आपने ये प्रैक्टिकल जरूर किया होगा। आपने एक कार्डबोर्ड लिया, नीचे लिया मैग्नेट और उसके ऊपर रखा आयरन। अब आपने कार्डबोर्ड लिया, उसके ऊपर रखा आयरन और नीचे क्या करा, मैग्नेट से मूव किया, मैग्नेट से उसको मूव किया। क्या हुआ, आपने देखा जैसे जैसे मैग्नेट को आप मूव करते हैं वैसे वैसे आयरन भी मूव करता है। जिस डायरेक्शन में मूव करते हैं उसी डायरेक्शन में आयरन भी मूव करता है।
लेकिन उनकी स्पीड की फ्रीक्वेंसी जो है वो अलग होती है। फर्क किस चीज का है? आप मैग्नेट को मूव कर रहे हो तो आयरन भी मूव कर रहा है और उसी डायरेक्शन में मूव कर रहा है। फर्क किस चीज का है? स्पीड फ्रीक्वेंसी का फर्क है। और ये स्पीड फ्रीक्वेंसी का फर्क क्यों है? क्योंकि उनके बीच में क्या चीज है? उनके बीच में कार्डबोर्ड है, गत्ते का टुकड़ा। कार्डबोर्ड मतलब गत्ता या कागज का टुकड़ा, वो है उनके बीच में, और उनकी फ्रीक्वेंसी में अंतर उसी के कारण है। और ये अंतर कम ज्यादा किस पे डिपेंड करेगा? ये अंतर कम ज्यादा जो है कार्डबोर्ड की मोटाई पे डिपेंड करेगा। कार्डबोर्ड अगर पतला है तो जो अंतर है वो कम होगा, और कार्डबोर्ड मोटा है, ज्यादा मोटा है तो अंतर का जो डिफरेंस है वो बहुत ज्यादा होगा। तो उसकी मोटाई पे डिपेंड करता है। अब सवाल ही उठता है, मैंने ये प्रैक्टिकल बताया क्यों है? लीवरेज को हम चुंबकीय प्रभाव, मैग्नेटिफाइंग इंपैक्ट बोल सकते हैं, कि तरह बोल सकते हैं। अब ये प्रैक्टिकल मैंने आपको समझाया, इसका यूज क्या है बिजनेस में, तो इसका यूज मैं अभी आपको समझाऊँगा। अभी केवल इस प्रैक्टिकल को अगर आपने समझ लिया तो इसका यूज भी आपको जल्दी ही समझ में आ जाएगा। ये प्रैक्टिकल तो सबको क्लियर है। अब इसका यूज क्या है वो समझने के लिए मैं आपको सबसे पहले ऑपरेटिंग लीवरेज के बारे में बता रहा हूं, और फिर अभी आप लोग यहाँ कंसंट्रेट कीजिए, कोई अभी मैसेज करने की आपको जरूरत नहीं है, कंसंट्रेट कीजिए, फिर डाउट बाद में पूछ लीजिएगा, अभी सब क्लियर हो जाएगा आपका डाउट। तो प्रैक्टिकल मैंने आपको बता दिया। अब इस प्रैक्टिकल का यूज क्या है, उसको यूज को समझने के लिए पहले हम ऑपरेटिंग लीवरेज क्या होता है उसको समझ लेते हैं। व्हाट इज ऑपरेटिंग लीवरेज? तो लिखिए, सब लोग लिखेंगे, कॉपी करिए। It tells about degree of changes in EBIT due to changes in sales provided there is fixed operating cost. फटाफट कॉपी करिए इसको। ऑपरेटिंग लीवरेज क्या होता है? What is operating leverage? It tells about degree of changes in EBIT. It tells about degree of changes in EBIT due to changes in sales, due to changes in sales provided there is fixed operating cost.
वापस रिपीट कर रहा हूं बच्चों, क्या होता है ऑपरेटिंग लीवरेज, समझिए इसको। ये बताता है कि अगर हम सेल को बदलें, सेल बिक्री को अगर हम बदलें, हमारा टर्नओवर अगर हम बदलें, तो क्या प्रॉफिट बदलेगा? ऑफ कोर्स प्रॉफिट बदलेगा, टर्नओवर बदलेगा, सेल बदलेगी तो ऑफ कोर्स प्रॉफिट भी बदलेगा। तो कितना बदलेगा? सेल्स के बदलने से प्रॉफिट कितना बदलता है? क्या उनकी फ्रीक्वेंसी सेम होगी या उनकी फ्रीक्वेंसी अलग होगी? तो ये डिपेंड करता है कि फिक्स कॉस्ट है या नहीं, फिक्स कॉस्ट है या नहीं है, उस पर डिपेंड करता है। तो फिक्स कॉस्ट के होने से अगर आप सेल्स को बदलते हो तो उसके कंपैरिजन में आपका ईबीआईटी कितना बदलेगा ये बताता है लीवरेज। अभी देखिए, अब प्रैक्टिकल का यूज बताता हूं मैं आपको। प्रैक्टिकल का यूज मैंने आपको बताया था कि ऑपरेटिंग लीवरेज किससे रिलेटेड है, ऑपरेटिंग एक्टिविटी से, जिसमें हम सेल्स लेते हैं पहले, माइनस वेरिएबल कॉस्ट तो कंट्रीब्यूशन आता है, माइनस फिक्स कॉस्ट करते हैं तो ईबीआईटी आता है। अब यहां पर जो प्रैक्टिकल मैंने बताया था उसको अप्लाई कर रहा हूं। यहां पर ये फिक्स कॉस्ट तो किसका काम करेगा, ये कार्डबोर्ड का काम करेगा, ये कार्डबोर्ड का काम करेगा। सेल्स किसका काम करेगा, ये मैग्नेट का काम करेगा। और ईबीआईटी किसका काम करेगा, ये आयरन का काम करेगा। तो कार्डबोर्ड यानी फिक्स कॉस्ट होने से अगर हम सेल्स को बदलते हैं यानी मैग्नेट को घुमाते हैं इधर उधर, तो आयरन भी मूव करेगा यानी प्रॉफिट भी मूव करेगा। तो कितना मूव करेगा, that is called operating leverage. तो ये प्रैक्टिकल जो मैंने बताया था मैंने उसको यहां पर अप्लाई करवाया आपको। अब इस प्रैक्टिकल पे वापस आते हैं। अगर इस प्रैक्टिकल में से तीन चीजें, आयरन, कार्डबोर्ड और मैग्नेट, इन तीन चीजों में से अगर मैं कार्डबोर्ड को हटा दूं, अगर इन तीन चीजों में से कार्डबोर्ड को मैं हटा दूं, क्या होगा? क्या होगा इन तीन चीज में से अगर मैं कार्डबोर्ड को हटा दूं तो आयरन और मैग्नेट चिपक जाएंगे। जैसे ही कार्डबोर्ड हटाया, आयरन और मैग्नेट चिपक जाएंगे, और चिपकने का मतलब क्या हुआ, उनकी फ्रीक्वेंसी सेम हो जाएगी। चिपकने से क्या होगा, उनकी फ्रीक्वेंसी सेम हो जाएगी। ठीक है, फ्रीक्वेंसी सेम हो गई, फिर तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है।
जितना सेल्स में चेंज करोगे उतना ही प्रॉफिट में चेंज होगा। लेकिन कार्डबोर्ड होने के कारण उनकी फ्रीक्वेंसी में फर्क है और ये फ्रीक्वेंसी का फर्क कितना होगा डिपेंड करता है कार्डबोर्ड की मोटाई कितनी है। तो वो चीज मैंने आपको बताई इस प्रैक्टिकल के माध्यम से। अब वापस आ जाइए, जैसा मैंने आपको बताया यहां पर कार्डबोर्ड का काम करेगा फिक्स कॉस्ट, सेल काम करेगा मैग्नेट का, ईबीआईटी आयरन का। तो अगर हम सेल्स को चेंज करें तो ईबीआईटी में कितना चेंज होगा वो बताता है लीवरेज, और उनके बीच में क्या होना जरूरी है, फिक्स कॉस्ट। और फिक्स कॉस्ट अगर नहीं होगी तो फिर तो वो चिपक जाएंगे, चिपकने का मतलब उनकी फ्रीक्वेंसी सेम हो जाएगी। तो वापस मैं समझा रहा हूं, अगर मैं सेल्स को बदलता हूं तो ईबीआईटी में कितना बदलाव होगा, दैट इज ऑपरेटिंग लीवरेज। अगर मैं सेल्स को मान लेते हैं टेन परसेंट बढ़ा देता हूं, अगर मैं सेल्स को टेन परसेंट इंक्रीज कर देता हूं तो क्या मेरा ईबीआईटी भी टेन परसेंट इंक्रीज होगा? This is the question. क्या मेरा ईबीआईटी भी टेन परसेंट इंक्रीज होगा? अगर मैं सेल्स को बढ़ा दूं टेन परसेंट तो क्या मेरा ईबीआईटी भी टेन परसेंट इंक्रीज होगा? क्या टेन परसेंट ही बढ़ेगा मेरा ईबीआईटी? क्या उनकी फ्रीक्वेंसी सेम होगी? अब इसमें डिपेंड करता है, इसके बीच में डिपेंड करता है कार्डबोर्ड है कि नहीं। ये डिपेंड करता है कि उनके बीच में कार्डबोर्ड है कि नहीं, और कार्डबोर्ड किसे कहा है? फिक्स कॉस्ट। डिपेंड करता है फिक्स कॉस्ट है कि नहीं। अगर फिक्स कॉस्ट नहीं है, अगर फिक्स कॉस्ट नहीं है तो मैं कह सकता हूं कि मेरा ईबीआईटी कितना बढ़ेगा, टेन परसेंट बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि फिक्स कॉस्ट नहीं होने से आयरन और मैग्नेट चिपक जाएंगे और उनकी फ्रीक्वेंसी सेम हो जाएगी। तो सेल्स अगर टेन परसेंट बढ़ेगा तो मेरा ईबीआईटी भी टेन परसेंट बढ़ेगा। लेकिन अगर फिक्स कॉस्ट है, फिक्स कॉस्ट है तो फिर ईबीआईटी बढ़ेगा तो सही, लेकिन कितना बढ़ेगा ये किससे पता चलेगा? ये लीवरेज से पता चलेगा। क्लियर है पॉइंट? तो this is the concept of leverage. तो लीवरेज हमें बताता है कि फिक्स कॉस्ट होने के कारण अगर सेल्स में चेंज करते हो तो ईबीआईटी में कितना चेंज होगा, वो हमें बताता है लीवरेज। ऑफ कोर्स उन, उनकी फ्रीक्वेंसी में फर्क होगा, सेम नहीं होगा। सेम कब होगा? जब फिक्स कॉस्ट ना हो, यानी कार्डबोर्ड ना हो। फटाफट कॉपी करिए इस चीज को, इस चीज को कॉपी कर लीजिए, ये उतार लीजिए, आपको इससे क्या होगा, समझने में आसानी रहेगी। फटाफट उतारिए, एक मिनट का टाइम दे रहा हूं, उसके बाद फिर एग्जाम्पल से समझाता हूं। अक्षत ने क्वेश्चन पूछा कि सर हम ऑपरेटिंग लीवरेज में वेरिएबल कॉस्ट को क्यों कंसीडर नहीं करते हैं? क्योंकि वेरिएबल कॉस्ट तो सेल्स से चिपकी हुई है ऑलरेडी। वेरिएबल कॉस्ट तो सेल्स से चिपकी हुई है। वेरिएबल कॉस्ट क्या होती है? ऐसी कॉस्ट जो सेल्स के प्रपोर्शन में चेंज होती है, वो तो ऑलरेडी सेल्स के चिपकी हुई है, इसलिए लीवरेज में हम वेरिएबल कॉस्ट को कंसीडर नहीं करते। क्लियर है बेटा? अभी डायग्राम आप अपनी सहूलियत के लिए बना लो अनुष्का, अदरवाइज जरूरत नहीं है। मैंने ऑपरेटिंग लीवरेज की डेफिनेशन आपको लिखवाई दी है। कीर्ति, मैंने शुरू में बता दिया था हम जम्बल्ड वे में पढ़ेंगे, अपने हिसाब से पढ़ेंगे। तो Chapter 1 के बाद हमने चैप्टर 6 लिया है, अपनी सीक्वेंस से चलेंगे, मॉड्यूल की सीक्वेंस से नहीं चलेंगे। ओके, कॉपी कर लिया आप सब लोगों ने, I hope कि आपने सबने कॉपी कर लिया है इसको। आगे चलते हैं। अब देखिए मैं एग्जाम्पल से समझाता हूँ, अब एग्जाम्पल लेता हूँ, देखिए एग्जाम्पल लेता हूँ, case number 1, if there is no fix cost. मैंने पहला केस लिया है if there is no fix cost. सब लोग ध्यान दीजिए, कॉपी बाद में करना, ध्यान दे लो पहले। मैंने केस लिया है कौन सा, फिक्स कॉस्ट नहीं है। फिक्स कॉस्ट नहीं है इसका मतलब क्या हुआ, सेल्स और ईबीआईटी की जो फ्रीक्वेंसी होगी वो क्या होगी, सेम फ्रीक्वेंसी, सेम चेंजेस होंगे। फिक्स कॉस्ट नहीं, इसका मतलब क्या हुआ, सेल्स और ईबीआईटी में फ्रीक्वेंसी, प्रैक्टिकल से कार्डबोर्ड हटा दो क्या होगा, मैग्नेट और आयरन चिपक जाएँगे, फ्रीक्वेंसी सेम हो जाएगी। वही चीज यहाँ पे फिक्स कॉस्ट नहीं है तो सेल्स और ईबीआईटी सेम होंगे, सेम चेंजेज होंगे। ठीक है, एग्जाम्पल से डिस्कस करते हैं। देखिए एक इनकम स्टेटमेंट बनाते हैं, मान लेते हैं मैं 1000 यूनिट सेल कर रहा हूँ, बड़ा ध्यान दीजिए, सब लोग ध्यान दीजिए, कॉपी बाद में करना। मान लेते हैं मैं 1000 यूनिट सेल कर रहा हूँ, 1000 यूनिट में सेल कर रहा हूँ और सेल प्राइस है पर यूनिट 100 रुपए, तो इसका मतलब कितनी सेल करी मैंने, 1 लाख रुपए की। वेरिएबल कॉस्ट 60 रुपए ले लेता हूं, कितना हो गया 60,000, तो कंट्रीब्यूशन कितना आया 40,000। कंट्रीब्यूशन में से क्या लेस करते हैं, फिक्स कॉस्ट, और फिक्स कॉस्ट मैंने यहां जीरो लिए, फिक्स कॉस्ट मैंने जीरो लिए, तो ईबीआईटी कितना हो गया 40,000। क्लियर है, फिक्स कॉस्ट जीरो लिए ना मैंने। अब एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, अभी कंट्रीब्यूशन बेसिकली एक प्रकार का प्रॉफिट है, यानी प्रॉफिट बिफोर फिक्स कॉस्ट आप बोल सकते हो। Rohan, contribution is just now profit before fix cost. ऐसा प्रॉफिट जिसमें से आपने केवल क्या लेस किया है, वेरिएबल कॉस्ट। वेरिएबल कॉस्ट जो सेल्स के प्रोपोर्शन में है उसको कंट्रीब्यूशन बोल देते हैं। कॉस्टिंग में डिटेल में पढ़ोगे आप ये चीज। हाँ जी, तो ये मैंने इनकम स्टेटमेंट बनाया। अब मैं क्या करता हूं, देखिए मैं सेल्स को इंक्रीज कर देता हूं।
टेन परसेंट। मैंने सेल्स को इंक्रीज कर दिया टेन परसेंट, तो मेरा ईबीआईटी में क्या चेंजेस होगा? मेरा ईबीआईटी भी बढ़ेगा, और कितना बढ़ेगा? एग्जैक्टली टेन परसेंट बढ़ेगा, गारंटी है। मैंने सेल्स को अगर दस परसेंट बढ़ाया है तो मेरा ईबीआईटी भी एग्जैक्टली टेन परसेंट बढ़ेगा। कारण क्या है इसके पीछे? क्योंकि दोनों चिपके हुए हैं, और दोनों चिपके हुए क्यों हैं? मतलब दोनों की फ्रीक्वेंसी सेम है, और दोनों की फ्रीक्वेंसी सेम क्यों है? क्योंकि फिक्स कॉस्ट नहीं है, क्योंकि फिक्स कॉस्ट नहीं है। क्लियर है? तो करके देखते हैं ऐसा होगा क्या। तो सेल यूनिट पहले हजार थी, अब कितनी हो गई? दस परसेंट बढ़ के ग्यारह सौ हो गई, दस परसेंट बढ़ गई। तो सेल कितनी हो जाएगी? एक लाख दस हजार। वेरिएबल कॉस्ट प्रोपोर्शनेटली चेंज हो जाएगा सिक्सटी सिक्स थाउजेंड, साठ रुपए के हिसाब से। तो कंट्रीब्यूशन कितना हो जाएगा? चौवालीस हजार। फिक्स कॉस्ट है ही नहीं, तो ईबीआईटी कितना हो जाएगा? चौवालीस हजार। देखिए मैंने सेल्स को टेन परसेंट बढ़ाया तो मेरा ईबीआईटी भी कितना बढ़ा? टेन परसेंट, चालीस से चौवालीस हो गया, चार हजार बढ़ गया। कितना परसेंट बढ़ा? Ten percent. Hence proved, fix cost नहीं होने से सेल्स और ईबीआईटी की फ्रीक्वेंसी सेम रहती है। चलो एक और उल्टा करके देखते हैं। मान लेते हैं मैं अपनी सेल्स को माइनस कर देता हूं बीस परसेंट, मैंने अपनी सेल को माइनस कर दिया बीस परसेंट, तो मेरी गारंटी है मेरा ईबीआईटी भी माइनस हो जाएगा बीस परसेंट, मेरा ईबीआईटी भी माइनस हो जाएगा बीस परसेंट, ये गारंटी है, क्योंकि उनकी फ्रीक्वेंसी सेम रहने वाली है। क्यों सेम रहेगी? क्योंकि फिक्स कॉस्ट नहीं है। चेक कर लीजिए, हजार यूनिट मैंने सेल की थी पहले, अब बीस परसेंट कम हो जाएगी तो कितनी हो जाएगी? आठ सौ यूनिट। सेल्स कितनी हो जाएगी? अस्सी हजार। वेरिएबल कॉस्ट कितनी हो जाएगी? Forty eight thousand. Contribution thirty two thousand, fix cost zero, EBIT thirty two thousand. चालीस हजार से बत्तीस हजार हो गया, कितना प्रॉफिट कम हो गया? आठ हजार। चालीस हजार पे आठ हजार कितना परसेंट होता है? बीस परसेंट। तो हेंस प्रूव्ड। तो फिक्स कॉस्ट नहीं होने से सेल्स और ईबीआईटी का फ्रीक्वेंसी सेम रहता है, वो मैंने आपको बताया। फटाफट कॉपी कर लीजिए इसको, दो मिनट का टाइम है आप लोगों के पास, फटाफट इसे कॉपी कीजिए। कॉपी करते ही बता दीजिएगा। ओके, कर लिया आप लोगों ने सबने। चलिए अब दूसरा केस लेते हैं फिक्स कॉस्ट लेते हुए। Case number two, when there is fix cost. Case number two लेते हैं जब फिक्स कॉस्ट गिवन हो, और फिक्स कॉस्ट गिवन हो तो उस केस में क्या होगा?
सेल्स और ईबीआईटी में चेंजेस डिफरेंट होंगे, डिफरेंट चेंजेस होंगे, सेम नहीं होंगे, क्योंकि फिक्स कॉस्ट लिए हमने। <clears throat> डिफरेंट चेंजेस होंगे और ये डिफरेंट चेंजेस कैसे पता चलेगा? Depends on leverage, depends on leverage, उनके बीच में लीवरेज क्या है, लीवरेज मतलब फिक्स कॉस्ट क्या है उसके ऊपर डिपेंड करता है। मतलब लीवरेज जो है वो फिक्स कॉस्ट को एक तरह से रिप्रेजेंट करता है। एक एग्जांपल से डिस्कस करते हैं। सेम वही एग्जांपल लेते हैं, सेल यूनिट्स 1000 है तो सेल कितनी हो जाएगी हंड्रेड रुपी पर यूनिट के हिसाब से 1 लाख, वेरिएबल कॉस्ट 60 के हिसाब से 60,000, कंट्रीब्यूशन कितना हो जाएगा 40,000, sales minus variable cost is the contribution. अब इसमें से क्या लेस करना है, फिक्स कॉस्ट। अब फिक्स कॉस्ट लेंगे अपन, क्योंकि अपन ने फिक्स कॉस्ट अज्यूम किए और अज्यूम कर लेते हैं 20,000। तो ईबीआईटी कितना आएगा, ईबीआईटी कितना आएगा 20,000 रुपये आएगा। ईबीआईटी कितना आएगा 20,000, ठीक है। अब मैं अपनी सेल्स को बढ़ाता हूं, प्लस कर देता हूं 10%, तो क्या मेरा ईबीआईटी भी प्लस होगा 10%? प्लस तो होगा, लेकिन क्या 10% होगा? नहीं। अब फ्रीक्वेंसी सेम नहीं होगी, अब फ्रीक्वेंसी सेम नहीं होगी, अब फ्रीक्वेंसी में फर्क होगा। और ये फ्रीक्वेंसी में फर्क किस कारण आ गया? फिक्स कॉस्ट के कारण आ गया। तो मैं कैसे पता करूं कि कितना चेंज होगा? तो मुझे जानना होगा कि उसके, उनके, उनमें जो फिक्स कॉस्ट है उसका लीवरेज क्या है, उसका फिक्स कॉस्ट का लीवरेज क्या है। लीवरेज इसीलिए कैलकुलेट किया जाता है। अब लीवरेज कैसे कैलकुलेट करते हैं वो तो मैं आपको बाद में बताऊंगा, अभी मैं कैलकुलेट करके बता देता हूं क्योंकि मुझे तो पता है कैसे कैलकुलेट करते हैं, आप लोगों को पता नहीं, वो बाद में बताऊंगा। मेरे, मैंने कैलकुलेट कर लिया, यहां लीवरेज निकल के आया दो, दो लीवरेज निकल के आया। और ये लीवरेज क्या बताता है? ये लीवरेज बताता है कि उनकी फ्रीक्वेंसी का फर्क कितना है। दो का मतलब दुगना फर्क है, तीन होता तो तिगुना फर्क होता, चार होता तो चार गुना फर्क होता, पांच होता तो पांच गुना फर्क होता। तो मुझे ये पता चल गया कि उनकी फ्रीक्वेंसी का फर्क कितना है, दो यानी दुगना, ठीक है ना। तो अब ये मैं कह सकता हूं कि अगर मैं सेल्स को बढ़ाता हूं तो मेरा प्रॉफिट भी बढ़ेगा, और कितना बढ़ेगा? दुगना, यानी 20%। प्रॉफिट बढ़ेगा लेकिन दुगना यानी 20%। क्यों? क्योंकि उनके बीच में लीवरेज क्या है, दो। अब आप बोलोगे सर दो कैसे आया? मैंने बताया दो कैसे आया वो बाद में समझाऊंगा।
उसकी कैलकुलेशन कैसे होती है वो मैं समझाऊँगा। फिलहाल मैंने आपको बता दिया कि यहाँ पर लीवरेज दो है, ठीक है। अब देखिए चेक करते हैं क्या वास्तविकता में ऐसा होगा, चेक करते हैं, क्रॉस चेक। तो सेल्स को हम 10% बढ़ा रहे हैं तो 1000 यूनिट से कितनी हो जाएगी, 1100 यूनिट। सेल कितनी हो जाएगी, 1,10,000। वेरिएबल कॉस्ट प्रोपोर्शनेटली चेंज हो जाएगी 66,000। कंट्रीब्यूशन कितना हो जाएगा, 44,000। फिक्स कॉस्ट सेम रहती है, फिक्स कॉस्ट सेम रहती है। तो ईबीआईटी कितना हो जाएगा, 24,000। अब देखिए मेरा ईबीआईटी पहले क्या था, 20,000, अभी कितना हो गया, 24,000। कितना बढ़ गया, 4,000। 20 पे 4,000 कितना परसेंट होता है, 20%। Hence proved. अगर लीवरेज दो है तो सेल्स बढ़ने पर ईबीआईटी भी बढ़ेगा, लेकिन कितना बढ़ेगा, जस्ट डबल। तीन होता तो ट्रिपल होता, चार होता तो चार गुना होता, लेकिन यहाँ पे दो आ रहा है इनका लीवरेज। कैसे आ रहा है वो मैं आपको बाद में बताऊँगा। क्लियर है? उल्टा करके देख लेते हैं। मान लेते हैं हमारी सेल्स कम हो जाती, माइनस हो जाती 20%। हमारी सेल्स अगर माइनस हो जाए 20% तो जाहिर सी बात है प्रॉफिट भी माइनस हो जाएगा, प्रॉफिट भी कम हो जाएगा, लेकिन कितना कम होगा, डबल। 20 का डबल कर लो, यानी 40% कम होगा। अगर सेल्स 20% कम होती है तो प्रॉफिट कितना कम होगा, 40% कम होगा। चेक करते हैं, क्रॉस चेक करते हैं, हजार बेस ये रहेगा, बेस हमेशा इसको लेना है कि सारी कैलकुलेशन इसी से चलेगी। तो हजार से 20% कम करो, कितना होएगा, 800। तो सेल कितनी हो जाएगी 100 रुपए के हिसाब से 80,000, वेरिएबल कॉस्ट 60 के हिसाब से 48,000, कंट्रीब्यूशन 32,000, फिक्स कॉस्ट सेम रहेगी, तो ईबीआईटी कितना हो जाएगा, 12,000। अब देखिए 20 से कितना हो गया, 12,000, कितना कम हुआ, 8,000। 20,000 पे 8,000 कितना परसेंट होता है, 40% होता है, हेंस प्रूव्ड। तो अगर लीवरेज दो है तो आप सेल्स को कितना भी चेंज कर लो, चाहे प्लस कर लो चाहे माइनस कर लो, ईबीआईटी कितना चेंज होगा, जस्ट डबल, क्योंकि उनके बीच में लीवरेज क्या है, यानी चेंजिंग फ्रीक्वेंसी क्या है, दो। लीवरेज क्या बता रहा है, चेंजिंग फ्रीक्वेंसी, वो क्या है, दो। तो this is the concept of leverage. फटाफट कॉपी करिए सब लोग, दो मिनट का टाइम है आपके पास, फटाफट इसे कॉपी करिए। कॉपी करने के बाद मैसेज दे दीजिएगा, कर लिया, कर लिया बच्चों सबने, ओके। हाँ, ये डिफरेंट डिफरेंट केसेस में लीवरेज डिफरेंट आता है बेटा, डिपेंड करता है फिक्स कॉस्ट पे। लीवरेज की कैलकुलेशन किस पे डिपेंड करती है, फिक्स कॉस्ट पे।
प्रांजल, अ, सब केस का अलग-अलग लीवरेज आता है। यहाँ पे लीवरेज दो था इसलिए दो से हमने कैलकुलेशन किया। ओके बेटा, अब, अब बात आ जाती है कि सर आपने यहाँ तो हमें बता दिया लीवरेज दो है, हम कैसे निकालेंगे? आते हैं पॉइंट पे, how to calculate, calculation of degree of operating leverage. कैसे कैलकुलेट करेंगे डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग लीवरेज? तो आ जाते हैं, शॉर्ट में इसको बोलते हैं DOL, degree of operating leverage, short में बोलते हैं DOL, D O L, degree of operating leverage. Exam में भी ऐसे लिखा हुआ था, कैलकुलेट डोल, शॉर्ट में लिखा आता है। तो डोल मतलब डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग लीवरेज। और कैसे कैलकुलेट करते हैं इसे? कैलकुलेट करने का के दो फॉर्मूले बता रहा हूं, अलग-अलग केसेस में अलग-अलग फॉर्मूले यूज होते हैं। पहला जो है formula, uh, if there is only, only one level of sales. अगर बच्चों सेल्स का केवल एक लेवल गिवन है, अब आप बोलोगे सर सेल्स का एक लेवल मतलब, देखो मैंने आपको बताया ऊपर, मैंने आपको एग्जांपल बताया कि हजार यूनिट बेचने पर क्या होगा, ग्यारह सौ यूनिट बेचने पर क्या होगा, आठ सौ यूनिट बेचने पर क्या होगा, अलग-अलग यूनिट्स बेचने पे क्या होगा, वो मैंने आपको बताया, अलग-अलग कंसेप्ट है ना। तो ये तीन लेवल हो गए ना, यहाँ पे तीन लेवल हो गए। हजार यूनिट पे क्या होगा, ग्यारह सौ पे क्या होगा, आठ सौ पे क्या होगा, तीन लेवल हो गए सेल्स के। मैं बोल रहा हूं कि आपको केवल एक ही लेवल गिवन होता है, यानी केवल आपको गिवन होता है कि हजार यूनिट बेचेंगे तो क्या होगा, कितनी सेल होगी, कितना वेरिएबल कॉस्ट होगा, कितना कंट्रीब्यूशन होगा, कितना इनकम होगा, केवल ये गिवन होता है हजार यूनिट का, बाकी गिवन नहीं होता। तो इसको बोलते हैं वन लेवल ऑफ सेल्स, केवल एक लेवल गिवन है सेल्स का। तो इस केस में हमारा डोल निकालने का फॉर्मूला हो जाएगा contribution upon EBIT. Simple formula, contribution upon EBIT, ये फॉर्मूला हो जाएगा। अब आप समझ गए होंगे मैंने दो कैसे निकाला था। ऊपर जाइए, मैंने दो कैसे निकाला था देख लो भाई, कैसे निकाला था मैंने दो, फॉर्मूला लगा के निकाला था। फॉर्मूला क्या है, कंट्रीब्यूशन अपॉन ईबीआईटी। तो दो कैसे आया वो आपको पता चल गया, कंट्रीब्यूशन अपॉन ईबीआईटी, दो ही आ रहा है ना, हजार, हजार यूनिट पे, बेस, बेस वाली पे, बेस पे कैलकुलेट करना, कैलकुलेशन सारी बेस वाले लेवल पे होगी, हमेशा बेस वाले लेवल पे, ठीक है। तो कितना आ रहा था, दो, दो ही आ रहा था ना। तो इस तरह से मैंने निकाला था फॉर्मूला अप्लाई करके। अब आपको समझ में आ गया कैसे कैलकुलेट करते हैं डॉल। सिंपल फॉर्मूला है, contribution upon, contribution upon EBIT. समझ में आ गया सबको? ओके।
बिल्कुल, और लीवरेज जितना जितना लीवरेज आएगा रिजल्ट उतना टाइम हो जाएगा। लीवरेज आपको फ्रीक्वेंसी बताएगा कि उनके बीच में फ्रीक्वेंसी का अंतर कितना है। दो है तो दो गुना है, तीन है तीन गुना है, चार है चार गुना है, साढ़े चार है तो साढ़े चार गुना है। इस तरह से लीवरेज आपको डिफरेंस बताता है फ्रीक्वेंसी का। तो लीवरेज की कैलकुलेशन समझ में आ गई सबको, contribution upon EBIT. Okay, now question for you, फटाफट जवाब देंगे सब लोग। क्वेश्चन है आपके लिए, क्या कंट्रीब्यूशन एक से कम हो सकता है? फटाफट जवाब दीजिए, क्या कंट्रीब्यूशन एक से कम हो सकता है? अमन ने बोला मे बी। बेटा एक से कम कब होगा? आप दिमाग लगाइए, दिमाग लगाइए। श्रेयांश ने बोला यस, गौतम बोल रहा है यस। अरे भाई आप सोचिए, लॉजिक जवाब दो ना, लॉजिकली। फॉर्मूला आपके सामने, इनकम स्टेटमेंट सामने, तो लॉजिकली जवाब दीजिए। एक से कम कब हो सकता है? एक से कम तभी हो सकता है जब ईबीआईटी ज्यादा हो। एक से कम कब होगा? जब ईबीआईटी ज्यादा होगा, ईबीआईटी बड़ा होगा कंट्रीब्यूशन से, तभी एक से कम होगा ना। लेकिन ये पॉसिबल ही नहीं है। ईबीआईटी निकल कहां से रहा है? ईबीआईटी कहां से निकल रहा है? ईबीआईटी कंट्रीब्यूशन से निकल रहा है। कंट्रीब्यूशन में से फिक्स कॉस्ट लेस करते हो तो ईबीआईटी आता है। तो ईबीआईटी कैसे ज्यादा हो सकता है कंट्रीब्यूशन से? ज्यादा हो ही नहीं सकता, और ज्यादा नहीं हो सकता तो इसका मतलब इसका आंसर कभी भी एक से कम नहीं आएगा। अरे मैं कंट्रीब्यूशन और आपको ईबीआईटी का पूछ रहा हूं। ईबीआईटी कंट्रीब्यूशन से निकलेगा ना, माइनस की छोड़ो, माइनस नेगेटिव की बात नहीं कर रहे अपन, कंट्रीब्यूशन से निकलेगा ना ईबीआईटी, तो ईबीआईटी ज्यादा हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। इसका मतलब इसका आंसर हमेशा ये एक से कम नहीं हो सकता। क्या एक हो सकता है क्या? अजय बोल रहा है फिक्स कॉस्ट ऐड कर दे तो हो सकता है। अरे भाई फिक्स कॉस्ट लेस करते हैं, ऐड करते हैं। हाँ, कंट्रीब्यूशन अपॉन ईबीआईटी डोल एक हो सकता है क्या? यस, एक हो सकता है। कब हो सकता है? जब कंट्रीब्यूशन और फिक्स ईबीआईटी बराबर हो, कंट्रीब्यूशन और ईबीआईटी बराबर हो तब हो सकता है। और वो तब ऐसा कब होगा? जब फिक्स कॉस्ट जीरो होगी। फिक्स कॉस्ट ही नहीं है, फिक्स कॉस्ट नहीं है तो कंट्रीब्यूशन किसके बराबर हो गया? ईबीआईटी के बराबर हो गया। और मैंने आपको बताया फिक्स कॉस्ट नहीं है तो लीवरेज नहीं होगा, यानी फिक्स कॉस्ट होना जरूरी है। लीवरेज के लिए क्या जरूरी है? डेफिनेशन में भी आप देखिए, provided there is fix cost, fix cost होना जरूरी है लीवरेज के लिए। और अगर फिक्स कॉस्ट होगी तो लीवरेज हमेशा छोटा होगा, और लीवरेज अगर छोटा हुआ तो डोल का आंसर हमेशा एक से ज्यादा आएगा, डोल का आंसर हमेशा एक से ज्यादा आएगा।
ठीक है। हाँ, केस नंबर वन में हमने लिया था ना फिक्स कॉस्ट नहीं है, तो वहाँ कंट्रीब्यूशन और ईबीआईटी बराबर आ रहा था, वहाँ डोल हमेशा एक था, बराबर था। तो हमेशा लीवरेज के लिए फिक्स कॉस्ट होना जरूरी है, और फिक्स कॉस्ट होगी तो ईबीआईटी हमेशा छोटा होगा, और ईबीआईटी छोटा होगा तो हमेशा इसका आंसर जो है वो एक से ज्यादा आएगा। तो डोल is always more than one. तो आई होप कि आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो गया अभी आज जो हमने पढ़ा। बेटा आज के लिए तो टाइम हो गया, आज के लिए हम इतना ही रखेंगे, बाकी हम डिस्कस करेंगे कल, कंटिन्यू करेंगे इसको कल, ठीक है। तो बहुत इजी चैप्टर है, बहुत मजा आएगा इसको पढ़ने में, बहुत कैलकुलेटिव है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, ठीक है। Thank you, bye bye.